नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। आज 20 जनवरी को जो बाइडेन अमेरिका के नए राष्ट्रपति आज वो अपनी शपथ ले लेंगे, जो कि चुने गए हैं। काफी समय के बाद, काफी तमाशे के बाद एक तरह से हम कह सकते हैं कि वो राष्ट्रपति चुने गए और ट्रंप प्रशासन जो है अब अमेरिका से हट चुका है। लेकिन जाते-जाते ट्रंप प्रशासन ने और खुद Donald Trump ने भी West Asia को लेकर, यानी पश्चिमी एशिया को लेकर ऐसे कई फैसले और ऐसे कई सैंक्शंस लागू किए हैं जिनका प्रभाव West Asia पर एक तरह से नकारात्मक रूप में देखा जा रहा है। इसी सब मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ NewsClick के एडिटर इन चीफ प्रबीर पुरकायस्थ जुड़े हैं। हम उनसे बात करेंगे कि West Asia पर बाइडेन के आने से क्या अलग प्रभाव पड़ेंगे। प्रबीर, स्वागत है आपका, शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।
धन्यवाद।
जी प्रबीर, तो हम ये जानना चाहेंगे कि ट्रंप के हटने से और बाइडेन के आने से क्या जो है West Asia पर क्या प्रभाव इसका पड़ेगा, ये आप हमारे दर्शकों को बताएं।
देखिए, तीन अलग-अलग चीजें West Asia के बारे में, खास तौर से ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के जो कदमे रहे हैं, सिर्फ पिछले चंद दिनों में नहीं, पिछले चार साल में, उसको देखना पड़ेगा। एक तो है जो ईरान समझौता ओबामा के राष्ट्रपति रहने के वक्त अमेरिका ने किया था ईरान के साथ, उससे पीछे हटना, उससे नकार देना, यूनिलैटरली जिसे कहते हैं, सिर्फ अपने आप उसको नकार देना, और दूसरे जो उनके एलाइज थे, जैसे वेस्टर्न यूरोप का दे, कुछ देश उसमें थे, छह देश मिलके ये एग्रीमेंट की गई थी ईरान की न्यूक्लियर एग्रीमेंट जिसे कहते हैं, उससे दूसरे देश उसको माने नहीं ट्रंप की पदक्षेप पर। इसके बावजूद ईरान के साथ जो सैंक्शंस की समझौता हुआ था, वो न्यूक्लियर वेपन्स की जो बात चल रही थी कि वो यूरेनियम एनरिच नहीं करेंगे और उसके एवज उनके ऊपर सैंक्शंस हटाया जाएगा, इससे दूसरे मुल्क चाहते हुए कि उस जो जो समझौता है उसको बरकरार रखे, अमेरिका के सैंक्शन के सामने वो पीछे हटे। तो वो चीज क्या दोबारा सैंक्शंस हटाया जा सकता है? क्या ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन का वक्त जिसमें बाइडेन भी शामिल थे, क्या उस समझौता को फिर वापस लाया जा सकता है? ये एक मुख्य सवाल है। और इसको रोकने के लिए pompeo ईरान पे और भी कुछ सैंक्शंस लगा चुका है पिछले दिनों में।
हम्म,
उसे जनरल सुलेमानी को जो हत्या एक साल पहले की गई थी, उसके वजह से ईरान ने भी कुछ कदम उठाए हैं कि हम प्लूटोनियम, यूरेनियम पर जो हमारे ऊपर जो प्रतिबंध था उससे हम हट जाएँगे और वो पाँच परसेंट, तीन परसेंट, साढ़े तीन परसेंट नहीं, हम बीस परसेंट तक उसको एनरिच करेंगे।
उनकी हत्या हुई जी।
ईरान की भी आ, उनकी जो पार्लियामेंट है उस पर पास हो चुकी है। तो यह चीज अब देखना पड़ेगा क्या जो ट्रंप ने जो क्या कहते हैं पेचीदा मसाला सबके सामने खड़ा किया गया है, उससे क्या शांतिपूर्ण सहावस्थान एक हिसाब से ईरान के साथ अमेरिका का हो सकता है या नहीं। ये आसान सवाल नहीं है और दोनों तरफ से पोजीशंस जो है उससे पीछे हटना आसान नहीं है। और यही कुछ कदम pompeo ने जाते वक्त जो उनके उसका फॉरेन सेक्रेटरी है वो कर चुके हैं। ट्रंप के इशारे कहिए, ट्रंप के समर्थन से कहिए, जो भी कहिए। दूसरी बात जो है, एक एक्सिस तो ईरान अमेरिका का है, दूसरा जो एक्सिस है West Aशिया का वो पैलेस्टाइन इसराइल को लेके है और दूसरे अरब देश भी जिसमें शामिल है। तो उस उसमें उन्होंने एक काम किया ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने, प्रशासन ने, कि जो West Aशिया के जो मोनार्कीज है, जो जिसमें राजा राजवाड़ा अभी भी वहां पर बरकरार है, उनको साथ लेके इसराइल के साथ समझौता किया, जिसपे पैलेस्टीनियन की जो हक एटलीस्ट कागजी तौर पे अमेरिका मानता था उससे मुकर गया और ये कहा कि अब जो है पैलेस्टाइन में जो कुछ इसराइल करेगा वो सही है, हम पूरी तरह से उनके साथ है। और जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो माना जाता है कि इलीगल चीज है कि आप किसी देश की जमीन पर कब्जा कर ले और उसके बाद कहे कि हमारा देश का हिस्सा है, यूनाइटेड नेशंस का सिक्योरिटी काउंसिल का इस पे कई रेजोल्यूशंस पास हुए थे जिस पे कहा गया था इसराइल को ऑक्यूपाइड जो पैलेस्टाइन टेरिटरीज है उसको वापस देना चाहिए।
जी।
करीब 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 पूरी तरह से ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन उससे हट गया है और pompeo उस पर पूरी तरह से pompeo ये और भी कुछ चीजें इसके लिए किया है, जो लेबनान पे सैंक्शंस डालना, सीरिया पे सैंक्शंस डालना, जाते वक्त जो भी है वो करने की कोशिश है ताकि बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन आके पुराना जो यथास्थिति था, चाहे वो काफी खराब यथास्थिति रहा है पैलेस्टीनियंस के लिए, पर वो यथास्थिति में वापस न जा पाए। और तीसरी चीज जो क्योंकि आप जानते हैं हूतीस पे जो अभी सैंक्शंस पे अभी लगाया गया, pompeo ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने जो सैंक्शंस लगाया, उनको ये करार दिया कि वो टेररिस्ट संगठन है, आतंकवादी संगठन है।
जी, मैं आतंकवादी संगठन घोषित।
इसके मतलब ये है कि हूती जिन इलाकों पे कब्जा अभी कभी तक उनका है, जो नॉर्दर्न यमन के ज़्यादातर हिस्से पर उनका भी कब्जा है, तो उन जगहों पे यूनाइटेड नेशन से लेकर कोई भी जो ह्यूमैनिटेरियन सहायता देते हैं वो नहीं दे पाएंगे। क्यों कि टेररिस्ट संज्ञा देने के बाद, हूतीस को टेररिस्ट घोषित करने के बाद उनके साथ कोई कोई बातचीत करना या और कुछ नहीं कर सकता, उससे इमीडिएटली उसके ऊपर अमेरिका की सैंक्शंस लागू हो जाएगा। और अमेरिका का सैंक्शन लागू होने का मतलब यह है कि अंतर्राष्ट्रीय फाइनेंशियल सिस्टम जो है उससे आपको अलग कर दिया जाएगा। और इसीलिए जितने रेड क्रॉस से लेकर यूनाइटेड नेशंस की जितने ह्यूमैनिटेरियन आर्म्स हैं उन सबको वहां से वापस आना पड़ेगा और पड़ रहा है, क्योंकि हूतीस को टेररिस्ट घोषित कर दिया है अमेरिका ने। तो यह जो चीज है किस लिए किया, क्योंकि Saudi Arabia वहां पर जंग लड़, लड़ रहा है हूतीस के खिलाफ, क्योंकि पूरा यमन पे Saudi Arabia अपने पिट्टू सरकार बिठाना चाहता है और बहुत दिन से बिठाए रखा था, क्योंकि वो बिगड़ गया, इसीलिए जो समन्वय वहां पर था Saudi Arabia के हाथ जिन पे था वो हार गए थे। तो अब उस चीज को वापस लाने के लिए Saudi Arabia हूतीस के खिलाफ जंग लड़ रहा है। अंसारुल्लाह जो उनकी संगठन है उस पर उनको उनके ऊपर वो बमबारी वगैरह बहुत सारी चीज कर रहा है, जिसके मैं ज्यादा जिक्र नहीं कर रहा हूँ। पर यमन की हालत ये है कि वहां पर आमूमन बच्चे जो हैं उनके पास आहार नहीं है पूरी तरह से, स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, वहां पर कॉलेरा से लेकर बहुत सारे बीमारी फैल रहा है, दवाई नहीं है, पानी नहीं है पीने के लिए, बिजली नहीं है। ये एक 20 मिलियन यमनीज की ये हाल है। और Saudi Arabia की जो बर्बर आक्रमण इस इन पे जारी है उसको रोकने के लिए कोई प्रबंध करने के जगह अमेरिकी सरकार खास तौर से ट्रंप हारने के बाद कुछ चंद दिनों पहले उन्होंने यह चीज कर दिया है ताकि वहां पर यमन में शांति लाना आसान नहीं होगा। और ये किया है उसमें अमेरिका साफ कर देना चाहता है कि इनका बेसिक जो अलायंस इस वक्त है वेस्ट एशियन की मुल्कों से नहीं, उनकी जनता से नहीं, सिर्फ उनकी मोनार्कीज और इसराइल की जो सरकार है उसके साथ उनका संबंध है और दूसरों की जो भी सवाल रहे कि जनवाद का हो, हक का हो, ये सब नज़रअंदाज करके वो सिर्फ मोनार्कीज और इसराइल के साथ ही अपना अलायंस करेंगे। तो एक हिसाब में नकाब जो उनकी थी कि West Aशिया में हम शांति चाहते हैं, जनवाद चाहते हैं, ये सब हट गया है और एक नंगा साम-, साम्राज्यवाद की शक्ल वहां पर साफ वहां की जनता को के सामने पेश किया जा रहा है। क्या बाइडेन इसको फिर लिपापुती कर सकता है? क्या अमेरिकी जो मुख्य स्रोत रहा है, रा-, राजनीतिक धारा जो रहा है, यही रहा है, मोनार्कीज जो तेल है बहुत सा, बहुत, और उनके साथ साथ इसराइल के साथ अपना संबंध रख के पूरी मिडिल ईस्ट का, West Aशिया के तेल पर कब्जा करना, यही उनकी राजनीति रही है। क्या ये फिर से नकाब ओढ़ के कर पाएंगे जो ट्रंप ने बेनकाब कर दिया है, या बेनकाब की तरह ही ये चलेगा? ये देखने की बात है।
जी प्रबीर, मैं जो हमने West Aशिया की बात की तो उसमें जो एक तरह से मानव संकट जिसकी हम बात करते हैं, जो कि तमाम देशों में देखने को मिलता है, फिलिस्तीन से शुरू होते हुए Iraq, ईरान, सीरिया का इतना बड़ा एग्जाम्पल है, यमन का जैसे आपने कहा कि कितना बड़ा एग्जाम्पल है, इसमें वेस्ट की जो भूमिका रही है, सिर्फ बाइडेन का ही मतलब कार्यकाल नहीं, उससे पहले ट्रंप का जो बीता है या बाइडेन का आने वाला ही नहीं, तो उसमें वेस्ट की एक तरह से क्या भूमिका है और क्यों जो है बाकी जो दुनिया है वो एक तरह से इसको नजरअंदाज करने में मतलब कामयाब हो जाती है, क्यों हम एक सेंसिटिविटी नहीं आ पाती है ऐसे देशों के प्रति, मतलब ये आप इसको कैसे देखते हैं कि इसकी वजह क्या है?
देखिए, वेस्ट का जो भूमिका रहा, पाश्चात्य देशों की जो भूमिका रहा है, उसको अगर समझना है तो आपका उनकी कॉलोनियल पास्ट पे, साम्राज्यवादी पास्ट पे वापस जाना पड़ेगा, क्योंकि यह इलाका एक वक्त ऑटोमन एम्पायर का पार्ट था और इसमें जो पहला महायुद्ध के बाद इसको टुकड़े टुकड़े करके इसमें फ्रांस और इंग्लैंड ने बंटवारा कर लिया था। थोड़े बहुत इधर उधर और भी चिल्लर दूसरे मुल्कों को मिला होगा, पर मूलतः फ्रांस और इंग्लैंड ने इसकी पूरी बंटवारा कर लिया था, कौन किसकी मालिक होगा। उसमें मुख्य चीज यही था, उस वक्त इतना शायद समझ था या नहीं मुझे नहीं मालूम, पर तेल एक बहुत बड़ा मसला होगा, वो उस वक्त ही उनके उन, उनके सामने निकल रहा था। और उनकी बड़ी जो दुख थी इस बात के कि ये तेल जो है अरबों अरब देशों में, ईरानियों के देशों, ईरान के पास है और उस पर हमारे कब्जा कैसे रहे, ये उनका चिंता था। तो इसीलिए इस तरह से बंटवारा किया था। लायन शेयर जिसे कहते हैं, बड़ा शेयर इंग्लैंड के पास आया था और इसीलिए इंग्लैंड, Saudi Arabia हो, जो सीरिया, Iraq, इन देशों में, सॉरी सीरिया नहीं, जो अगर लायंस शेयर जिसे कहते हैं वो इंग्लैंड के पास था, Iraq, Saudi Arabia जिस बहुत ही तेल इन इन मुल्कों में था, और उसके साथ साथ छोटे छोटे जो कहते हैं राज्य उन्होंने बनाया था यहाँ पर, United Arab Emirates जिसे कहते हैं, और इसके लिए बहरीन है, इस बहुत सारे छोटे छोटे Kuwait है, Qatar है, इनको ये सब बहुत बहुत खनिज संपद बेसिकली तेल इन मुल्कों में है, तो इनको अलग अलग टुकड़े करके अपना कब्जा इन पर तेल पर रखना चाहते थे और रखे भी। दूसरा महायुद्ध के बाद ये अमेरिका इस पे प्रवेश किया और अमेरिका के सहारे ब्रिटेन अभी भी तेल पे कब्जा रखता है एक हिस्सा, और इसके साथ साथ फ्रांस भी अमेरिका के सहारे अपना इन्फ्लुएंस जिसे कहते हैं लेबनान हो दूसरे मुल्कों में रखना चाहता है। तो ये एक अलायंस इनकी रही है कि ये अमेरिके की छत्र छाया में यहाँ की खनिज संपत्ति मेनली तेल, इस पे हम भोग करेंगे और ये दुनिया की, क्योंकि एनर्जी दुनिया के हर मुल्क की ज़रूरत है, तो इसकी अगर चाबी हमारे पास होगी तो हम दुनिया पर राज कर पाएंगे। ये इसके पीछे एक नियत ये रहा है और इसीलिए इसराइल को खड़ा गया खड़ा किया गया वहां पर इस इलाके को खबरदारी करने के लिए कि हमारा एक वहां पर ऐसे मुल्क होना चाहिए जो हमारे साथ पूरी तरह से रहेगा, एक तरह कह सकते हैं हमारा आउटपोस्ट वहां पर रहेगा। इसीलिए इसराइल को भी वहां पर बनाया गया। और ये आज की परिकल्पना नहीं, अब पहला महायुद्ध के बाद ही ये परिकल्पना वहां पर रचा गया था और वो बालफोर डिक्लेरेशन बहुत पुरानी है। तो इसको देखते हुए हमें समझना चाहिए कि इंपीरियलिज्म जिसे कहते हैं, साम्राज्यवादी ताकत जो है, यहाँ पर एक साथ मिल के काम कर रहे थे और अभी भी काम कर रहे हैं। और उनका मूल संबंध जो है, इनकी जो क्लोज एलाइज जिसे कह सकते हैं, सबसे घनिष्ठ एलाइज जो है वो इनकी राजा राजवाड़े हैं, क्योंकि उनका कोई बेसिस अपने मुल्क में नहीं है, वो एक नेशनैलिटीज नहीं है जो उनको वो रिप्रेजेंट करते हैं, ये प्रिंसिपैलिटीज है, किंगडम्स है जिसे कहते हैं, राज्य है पर नेशन नहीं है। तो यह जो फर्क है, Saudi Arabia एक principality, kingdom of Saudi Arabia है, सऊदी करके कोई नेशनैलिटी वहां नहीं है जो इसको ओन करता है। तो ये जो चीज है, इससे इनको खास ये समझ इन, इन मुल्कों का ये समझ है कि वेस्टर्न यूरोप का भविष्य West Asia में अगर रखना है तो अमेरिका के साथ चलना है, क्योंकि सामरिक शक्ति, मिलिट्री ताकत अमेरिका के पास है, इनके पास अब रही नहीं है। पुराने कॉलोनीज जा चुके हैं और वो जो चाहते थे कि अपने आर्म्स के हथियार से इन मुल्कों को कब्जा कर रखे, ये संभव नहीं है। तो अमेरिका के छत्र छाया में वो अपना पुराने जो संबंध इनके रहे उसको रखना चाहते हैं। और अमेरिका भी सोचता है ब्रिटेन और फ्रांस अगर हमारे साथ में रहेगा तो इन जगहों पे हमारी इन्फ्लुएंस और आसानी से हम इसको अपनी इन्फ्लुएंस पे ला सकते हैं। पुराने संबंध फ्रांस और इंग्लैंड की इन मुल्कों में है, खास तौर से इनकी राज, राजा राजवाड़ों से। पर सवाल यह है कि यह धीरे धीरे टूट रहा है। Iraq सद्दाम को गिराने के बाद तो वो जो वो एक ईरान के खिलाफ एक मुल्क था, उसको उन्होंने तहस नहस कर दिया। उससे उनका नुकसान ये हुआ कि ईरान का कोई काउंटर उनके वहाँ बना नहीं, बल्कि क्योंकि वो ईरान ने जब आईसिस वहाँ काफ़ी बढ़ा था, तब सुलेमानी ने वहाँ पर बहुत जाके खुद लड़ाई लड़ी, ईरान ने मदद किया तो आईसिस को वहाँ पर शिकस्त दिया। तब ये जो जो शिकस्त देने के बाद Iraq के साथ ईरान के संबंध अच्छे हुए, सीरिया में रशिया और ईरान दोनों ने मदद किया, सीरिया की सरकार इसराइल के बहावे बहवावे में आके उकसाने पर पर अमेरिका वहाँ पर चाहते थे उसकी सरकार, असद की सरकार गिराए जाए, वो नहीं हो पाया। तो यह जो लगातार ये जो वहाँ की मानचित्र में फर्क आ रहा है, Hezbollah की ताकत बढ़ी है, इसराइल इस वक्त Hezbollah के सामने ये समझता है कि वहाँ पर अगर लेबनान में घुसेंगे तो शायद हमारी भी ऊपर मार पड़ेगी, क्योंकि Hezbollah के पास रॉकेट्स वगैरह काफ़ी है और इसराइल की शहरों पे वो हमला कर सकते हैं, हवाई हमला कर सकते हैं। अगर इसराइल फिर से ये वहाँ लेबनान में घुसने की कोशिश करे तो एक तरह से एक मिलिट्री बैलेंस जिसे कहते हैं हो चुका है, जिसपे अमेरिका के जो एकदम बहुत ज़्यादा प्रभुत्व था इस इलाके का और दूसरे वेस्टर्न देशों का, वो इस वक्त टूट चुका है। और ये टूटना एक मतलब ये नहीं है कि ये बराबरी कर सकते हैं अमेरिका इसराइल के साथ, पर इतना चोट पहुँचा सकते हैं ताकि जंग शायद दोबारा इनके लिए करना संभव, ये दोबारा क्या है, इस वक्त जंग करना शायद उनको संभव संभव नजर नहीं आ रहा है। दोबारा Iraq करना संभव नहीं है। और अब देख ही चुके हैं सीरिया भी नहीं कर पाए, सीरिया को Iraq नहीं कर पाए। और जो इसराइल एक बार कुछ साल पहले Hezbollah पे हमला किया था, लेबनान पे हमला किया था, वो अपने बॉर्डर से दो से चार किलोमीटर आगे नहीं बढ़ पाए थे। पहली बार उनको इस तरह का ऑपोजिशन का सामना करना पड़ा। तो ये एक तरह से एक पैरिटी है कि आप जीत तो सकते हैं, पर इतनी नुकसान आपकी होगी इस जीत में जो आप इस जीत का कोई खास फल नहीं आए मिलेगा आपको। और ईरान कह चुका है, आप अगर हमारे ऊपर हमला करोगे तो हम तो हो सकता है कि हमारी जो इकोनॉमी है, जो शहरी व्यवस्था है, पूरा तहस नहस हो जाएगा, पर इन इलाकों में कोई भी तेल का इंफ्रास्ट्रक्चर हम रहने नहीं देंगे। Saudi Arabia का, United Arab Emirates का, इन इन मुल्कों का हम कोई इंफ्रास्ट्रक्चर जो आपके मददगार देश है उनको रहने नहीं देंगे। और अमेरिका के जितने बेस हमारे आसपास है उस पर भी हमला हम, हमला करने की शक्ति रखते हैं। हमारी मिसाइल रॉकेट्स की ये ताकत है। इसको देखते हुए जो कहते हैं ना कि हो सकता है जीत जाएंगे, पर जीतने का जो कॉस्ट है क्या हम देने के लिए तैयार है, ये अमेरिका के सामने सवाल है। इसीलिए वो चाहते हैं सैंक्शंस के जरिए और ऐसे चीजों करके जो जीत वो हासिल नहीं कर सकते सामरिक शक्ति के साथ, दूसरे तरीके से हासिल करे, फाइनेंशियल सैंक्शंस, दूसरे सैंक्शंस लगा के, वो भी सफल नहीं हो रहा है। ये अमेरिका के सामने सवाल है और ये West Asia के सामने चुनौती है। कहाँ पर ये बाइडेन सरकार इससे क्या बहुत ज्यादा फर्क कर पाएगा? मेरे ख्याल से जो गोटी, गोटी जैसे लगाई गई है बोर्ड पे, उस पर बहुत फंडामेंटल परिवर्तन करना संभव नहीं है। इसमें रवैया पूरी तरह से जब तक नहीं बदलेंगे तब तक West Aशिया में शांति लाना संभव नहीं है। और West Asia के में शांति दुनिया के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अभी भी सबसे बड़ा जो रिसोर्स है दुनिया में तेल, वो वहाँ पर बहुत ज़्यादा वहाँ पर मिलता है।
मौजूद
चीन, भारतवर्ष, यूरोप, तीनों जगहों पे तेल की जो एक्सपोर्ट होती है वहाँ से तेल आती है। इसीलिए तेल की व्यवस्था को देखते हुए West Aशिया हमारे लिए सिर्फ नहीं पर दुनिया के लिए बहुत अहमियत रखती है। और जब तक एक जो आपने पूछा सवाल, जो बुनियादी सवाल पूछा कि वेस्टर्न यूरोप और अमेरिका इस चीज को क्या समझते हैं और उनकी क्या बुनियादी कोई फर्क होने वाला है उनकी पॉलिसीज को, वो हमें देखनी पड़ेगी। और इस पे बाइडेन और ट्रंप की बहुत ज्यादा फर्क नहीं अभी तक नजर आया, क्या भविष्य में होगा ये वक्त ही बताएगा।
जी, शुक्रिया प्रबीर हमसे इस मसले पर बात करने के लिए। तो जैसा कि आपने देखा, प्रबीर यही कह रहे हैं कि क्या बाइडेन ट्रंप की तरह बेनकाब होकर West Aशिया को संभालेंगे या फिर सिर्फ उन्हीं की तरह थोड़ा सा नकाब ओढ़कर या छुप कर एक तरह से West Aशिया के बारे में पॉलिसीज अपनी प्रशासन की लेकर आएँगे, ये देखने वाला समय ही बताएगा। लेकिन प्रबीर का भी यही मानना है और यही कहना भी है कि West Aशिया में जो शांति है वो दुनिया के लिए इस समय पर और मानवता के लिए एक तरह से बहुत जरूरी है। NewsClick की अन्य खबरों के लिए आप हमारी वेबसाइट NewsClick डॉट इन पर लॉग ऑन कीजिए और हमको यूट्यूब, इंस्टाग्राम, ट्विटर और फेसबुक पर सब्सक्राइब कीजिए। देखने के लिए शुक्रिया।